नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र विषय से संबंधित एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछा जाता है विषय कृषि विज्ञान के अंतर्गत। प्रश्न बनकर आता है कि आदर्श हरियाली की प्रमुख विशेषताएँ लिखिए, यानी कि आदर्श हरियाली की प्रमुख विशेषताएँ कौन-कौन सी होती हैं समझाइए। तो इसका उत्तर हम देखते हैं, आदर्श हरियाली की विशेषताएँ। एक आदर्श हरियाली के निम्नलिखित एक आदर्श हरियाली में निम्नलिखित विशेषताएँ होनी चाहिए। पहला है दोस्तों, अगर आप अपने विद्यालय में, कॉलेज में या फिर गली मोहल्ले के पार्क जो होते हैं उनको सजाना चाहते हो तो वहां पर किस प्रकार की हरियाली होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है ना, तभी तो लोगों का मन प्रसन्न हो जाएगा। शादी ब्याहों में भी आपने देखा होगा दोस्तों, हम क्या करते हैं, कोई गार्डन करते हैं, मैरिज गार्डन करते हैं, तो मैरिज गार्डन भी बेल बूटों से हरियाली से सजा होता है। तो उसको सजाने की क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए। पहला है, हरियाली अत्यंत सुंदर लगती हो तथा गद्दे का रूप धारण किए हो, यानी जो पार्क है, जो मैरिज गार्डन है, वहाँ की हरियाली अच्छी होनी चाहिए तथा उस हरियाली का गद्दे का रूप होना चाहिए। जो उसमें घास लगाते हैं ना, हम घास उगाते हैं, उसमें गद्दे का रूप होना चाहिए, गुदगुदी होनी चाहिए वो। दूसरा है, नंगे पैर हरियाली पर चलने पर उनमें चुभन नहीं होनी चाहिए। अगर कोई हरियाली पर नंगे पैर चलता है, सबकी इच्छा हो जाती है दोस्तों हरियाली पर नंगे पैर चलने की, तो उस घास में चुभन नहीं होना चाहिए, अर्थात वह मुलायम होनी चाहिए। तो जब आप कोई पार्क बनाते हैं तो उसमें हरियाली का वातावरण तैयार करना चाहते हैं तो घास ध्यान से आपको लानी चाहिए। कोई घासें आजकल हाइब्रिड भी आ रही है और चाइनीज भी आ रही हैं जो जल्दी से जल्दी सूख जाती हैं, मर जाती हैं, तो आपको देसी घास का उपयोग करना चाहिए। इसके लिए दूब घास बहुत बढ़िया होती है दोस्तों। तीसरा है, हरियाली की कटिंग करने के बाद वह शीघ्र ही वृद्धि करके चारों ओर फैल जाए, यह ध्यान रखना चाहिए। यानी कि आपने हरियाली की कटिंग कर दी, कटिंग करने के बाद वह शीघ्र ही वृद्धि करके फैलनी चाहिए, ऐसा ना हो कि कटिंग करने के बाद वो मर जाए। चौथा है, हरियाली में खरपत खरपतवार नहीं होना चाहिए जो आपकी हरियाली को ही नष्ट कर दे, हरियाली को ही खा जाए। अगला है पांचवा, हरियाली के अंदर खाली स्थान नहीं होना चाहिए, नहीं गड्ढे नहीं होना चाहिए। पता पड़े यहाँ एक हरियाली का स्थान खाली है और यहाँ पर हरियाली लगी हुई है, यहाँ पर फिर हरियाली लगी हुई है, यहाँ पर स्थान खाली है, तो ऐसे हरियाली के स्थान मन को लुभाते नहीं हैं।
यानी कि हरियाली के अंदर खाली गड्ढे नहीं होने चाहिए, ये उबड़ खाबड़ नहीं होना चाहिए। अगला है आखिरी, हरियाली की घास ऐसी होनी चाहिए जिस पर गर्मी, शीत तथा रोगों का कोई प्रभाव न पड़े। यानी दोस्तों हरियाली होती है, अगर आप किसी गार्डन में, मैरिज गार्डन में, मंदिर में, मस्जिद में हरियाली करना चाहते हैं, उसके लिए घास लाते हैं, तो घास ऐसी होनी चाहिए जिस पर गर्मी, शीत तथा रोगों का कोई प्रभाव न पड़े, अर्थात वह सदा एक सी लगे। तभी आप एक अच्छे पार्क, अच्छे गार्डन का निर्माण कर सकते हो। तो यही होती है आदर्श हरियाली की प्रमुख विशेषताएं। तो अगर आप मैरिज गार्डन बना रहे हो या फिर स्कूल या फिर कॉलेज में पार्क बना रहे हो या फिर अपने मोहल्ले में पार्क बनाने की तैयारी कर रहे हो, तो वहां पर आपको उचित क्वालिटी की घास लानी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।